तो आज हम लोग बात करने वाले हैं sniffer mob के बारे में, जो कि 2022 में मॉब वोट का विनर है और 1.20 के अपडेट में भी ये आने वाला है। तो इसके बारे में थोड़ी इंटरेस्टिंग चीज़ें हम जान लेते हैं। तो मॉब वोट का विनर होने के बावजूद स्निफर एक ऐसा मॉब है जो कि अभी तक बहुत ही ज़्यादा मिस्टीरियस है, क्योंकि हमें इसके बारे में ज़्यादा कुछ पता नहीं है। और मोजैंग के द्वारा दिए गए इन्फॉर्मेशन के हिसाब से स्निफर एक ऐसी स्पीसीज से बिलोंग करता है जो कि सदियों पहले Minecraft के ओवरऑल में एग्जिस्ट करता था, लेकिन किसी वजह से ये Minecraft की दुनिया से ऑलमोस्ट एक्सटिंक्ट हो गए हैं और ये धीरे धीरे अपनी वापसी कर रहे हैं। और ये चीज़ अपने आप में बहुत ही कमाल की चीज़ है, क्योंकि ऐसा हो सकता है कि Minecraft में आगे भी हमें ऐसे मॉब्स देखने को मिल जाए जो, जो कि एंशिएंट टाइम से बिलोंग करते हैं और इसकी मदद से हमें Minecraft के एंशिएंट हिस्ट्री के बारे में जानने का मौका मिल सकता है, जिसके बारे में सालों से बहुत सारी थ्योरीज बनती आ रही हैं। तो अगर हम स्निफर की स्पॉन की बात करें तो इसका एक अंडर वाटर स्पॉन होता है, लेकिन हमें टीजर ट्रेलर में ये भी दिखाया गया है कि इसके एग्स एंशिएंट रुइंस में भी पाए जा सकते हैं। तो 1.20 के अपडेट के आने के बाद ये भी हो सकता है कि हमें इसके एग्स एंशिएंट रुइंस में मिले। अंडे से निकलने के बाद स्निफर सबसे पहले प्लेयर्स के लिए अंडरग्राउंड प्लांट्स को खोद के निकालता है, लेकिन सबसे इंपॉर्टेंट बात यह है कि Minecraft में ऐसे प्लांट्स बहुत ही कम है या फिर है ही नहीं जो कि अंडरग्राउंड स्पॉन होते हैं। तो ये भी स्पेकुलेशन है कि 1.20 के अपडेट्स में हमें नए प्लांट्स देखने को मिलने वाले हैं जो कि अंडरग्राउंड स्पॉन होते हैं। हालांकि ये सारी चीज़ें एक स्पेकुलेशन है, लेकिन अगर मोजैंग इन चीज़ों को अप्लाई करता है तो ये Minecraft के लिए बहुत ही ड्रास्टिक चेंज होने वाला है। तो यही सारी चीज़ें थी 1.20 के बारे में और sniffer mob के बारे में जो आप लोगों को जानना ज़रूरी थी। तो अगर ये वीडियो इन्फॉर्मेटिव लगी होगी तो इसको एक लाइक ज़रूर कर देना। तो इस तरह की इन्फॉर्मेटिव वीडियो और मज़ेदार वीडियोस देखते रहने के लिए ladnom को सब्सक्राइब करना मत भूलना। तो अगर आपको हीरो ब्राइन की ओरिजिन जानी हो तो ये वाला वीडियो ज़रूर देखना। Thanks for watching.